Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see add to cart using React JS in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगा मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical पे। बताना चाहूँगा गाइस आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप शॉपिंग कार्ट कैसे क्रिएट कर सकते हो with the help of React JS. And guys हमारा ये जो React JS का ये जो शॉपिंग कार्ट वाली जो सीरीज़ है ये बेसिकली कुछ पार्ट्स में डिवाइडेड है, जहाँ पे आज हम देखने जा रहे हैं हमारा फर्स्ट पार्ट, ठीक है, जिसमें हमें कंप्लीट इसका यूजर इंटरफेस देखने वाले हैं। एंड यूजर इंटरफेस का मतलब ये नहीं कि खाली हम HTML CSS नहीं गाइस। तो ये जो कुछ भी डेटा दिखाई दे रहा है गाइस वो हमें API से मिल रहा है, बेसिकली एक जेसन फाइल से मैं आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हो। सो, यहाँ पे हमारा जितना भी डेटा रहेगा वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। लाइक हमारा जो लास्ट है वो है एक हमारा आईफोन 12, ठीक है। अभी क्या हो, मैं आईफोन 12 के नीचे मुझे एक और अगर मोबाइल दिखाना रहा अपने ऐड टू कार्ट में, बेसिकली बाय करना रहा, परचेस करना रहा, ठीक है, तो आप देख सकते हो 9 रख दी मैंने। अब मुझे सिर्फ एक बार रिफ्रेश हालांकि करने की भी नीड नहीं है। एंड बूम गाइस सी, तो इधर पहले सिर्फ आईफोन 12 था, now it's Samsung S21 also, तो वो भी यहाँ पे आ चुका है। सो गाइस ये सारा डेटा कहाँ से मिल रहा है वो हम देखेंगे। Then आप देख सकते हो कितना ऑसम स्क्रॉल बार है जो कि अभी नहीं मिलता हमें, ठीक है। तो यहाँ पे हमें गाइस एक npm package use करने वाला आपको पता चल जाएगा कौन सा है। एंड ऐड टू कार्ट आप देख सकते हो, बेसिकली यहाँ पे जितने भी डेटा होंगे, जितने भी ऐड टू कार्ट में प्रोडक्ट्स होंगे वो यहाँ पे भी रिफ्लेक्ट होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो you have total 7 items in shopping cart and यहाँ पे भी 7 है। सो, अभी तो फिलहाल मैंने स्टैटिक रखा है, बट हमारा जो नेक्स्ट पार्ट आएगा उसमें ये कंप्लीट डायनेमिक होगा, मतलब आपके कार्ट में जितना भी प्रोडक्ट्स होगा ऑटोमेटिक यहाँ पे एंड then यहाँ पे वो रिफ्लेक्ट होगा। आप चाहो तो इसको इंक्रीमेंट कर सकते हो, इसको डिक्रीमेंट कर सकते हो, आप चाहो तो इसको रिमूव कर सकते हो। जब आप इसको क्लिक करोगे तो उस हिसाब से यहाँ पे इसका जो प्राइस है वो ऑटोमेटिक इंक्रीमेंट होगा, डिक्रीमेंट भी होगा अगर आप माइनस करोगे। एंड then इन सब का टोटल आपको यहाँ बॉटम पे दिखाई देगा। एंड फाइनली हम इसको चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। सो गाइस जो डायनेमिक कंटेंट वाला जो पार्ट वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, लेकिन आज कंप्लीट यूजर इंटरफेस API से कैसे इस डेटा को गेट करना है, ये सारी फंक्शनैलिटी एंड ये स्क्रॉल बार, ये सब कुछ आज हम कैसे क्रिएट करना है वो देखने वाले। एंड द बेस्ट पार्ट है कि गाइस ये परफेक्टली रेस्पॉन्सिव भी है, आप देख सकते हो। आईफोन 10 में आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। एंड द बेस्ट पार्ट है गाइस आप देख सकते हो कि यहाँ पे स्क्रॉल बार रखा है, जिससे अब आपको एक पर्टिकुलर जो कंपोनेंट है उसी कंपोनेंट के अंदर ही आपको सभी डेटा दिखने वाला है। तो ये है ना कितना ऑसम। ऑलराइट गाइस, तो अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले बताना चाहूंगा गाइस अभी तक अगर आपने मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड गाइस मुझे इंस्टाग्राम पे भी जरूर फॉलो कर लीजिएगा, मुझे बहुत खुशी होगी। एंड मैं बताना चाहूंगा गाइस ये आप देख सकते हो थोड़ी देर पहले ही मैंने ये जो वीडियो इसको कंप्लीट रिकॉर्ड किया था एक घंटे के ऊपर, लेकिन गाइस मैंने माइक ऑन करना भूल गया था। बट वापस गाइस आप देख सकते हो मैं आ गया हूँ, वीडियो को वापस री रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो गाइस इस बात पे एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। <laughs> चलो कोई बात नहीं गाइस, ये होता रहता है, अब क्या कर सकते हो ना। मैं अब गलती मेरी थी, मैं माइक ऑन करना भूल गया, बट this time सब परफेक्ट है। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले folder structure is the most important जो आपको समझना जरूरी, ठीक है। हमेशा की तरह N P X create react app, आपका ऐप का नाम, and that is add to cart. तो आपका गाइस ये फोल्डर बन के रेडी, ठीक है। उसके अंदर हमें क्या करना है, सोर्स फोल्डर पे हमें चलना है, ठीक है। इतना तो जब आपका आ जाएगा तो सोर्स फोल्डर पे आपको चलना है, एक न्यू फोल्डर क्रिएट करना है जिसका नाम आप कुछ भी दे सकते हो। मैं कंपोनेंट्स दे रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मैंने ऑलरेडी कंपोनेंट करके बना रखा था इसलिए। कंपोनेंट्स को क्रिएट करने से पहले गाइस मैं आपको फिग्मा फाइल दिखाना चाहूंगा एंड बिलीव में गाइस आपको मजा आ जाएगा अगर आप फिग्मा के थ्रू करते हो, ठीक है, क्योंकि मैंने ऑलरेडी शॉपिंग कार्ट पहले फिग्मा में उसका you know user flow and then आप कह सकते हो उसका वायर फ्रेम, तो इतनी नीड नहीं पड़ी मुझे। लेकिन गाइस मैंने अपना एक मूड बोर्ड बना के एंड then कुछ इस तरीके से मैंने डिजाइन किया। तो अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये जो पार्ट दिख रहा है ये एक कंप्लीट हमारा एक कंपोनेंट है एंड उसके अंदर ये जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है ये एक अलग ही कंपोनेंट है। सो ये जो कंप्लीट आपको एक फ्रेम दिख रहा है, ये जो देखो ब्लू कलर का है जो पूरा कंप्लीट फ्रेम दिखाई दे रहा है, तो उसके लिए गाइस मुझे एक फाइल क्रिएट करना पड़ेगा जो होगा मेरा कार्ट, ठीक है, cart dot J S perfect. Now उस कार्ट के अंदर भी ये जो पोर्शन है जो हम स्क्रॉल करवा रहे थे, आपको याद है यहाँ पे ये जो मैं स्क्रॉल करवा रहा हूँ तो वो एक अलग ही कंपोनेंट है, ठीक है। तो वो उसके लिए राइट, तो उसके लिए मैं यहाँ पे चलूँगा, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इस तरीके से आइटम्स डॉट जे एस, ठीक है, this is it. And now obviously C S S लगने वाला है, सो न्यू फाइल मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इस तरीके से cart dot C S S and obviously हमारा वो जो ए पी आई जहाँ पे हमारा सारा डेटा है, तो गाइस उसका नाम मैं लिख देता हूँ प्रोडक्ट या products dot J S, this is it. तो प्रोडक्ट्स डॉट जे एस जो इसको मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा क्योंकि बहुत ज़्यादा सिंपल है, अभी मैं आपको बताता हूँ। And guys the best part है कि इसका source code मैं आपको बिल्कुल फ्री में रखने वाला हूँ, आई मीन नीचे डिस्क्रिप्शन में आप चेक कीजिए, आपको मिल जाएगा। सो गाइस आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा इसका ये जो यूआई है उसके लिए, you know CSS का कोड लिखने के लिए, क्योंकि मैंने कोई प्लगइन यूज़ नहीं की, बूटस्ट्रैप यूज़ नहीं किया, प्योर सीएसएस की मदद से एंड ग्रिड सिस्टम की मदद से ये क्रिएट किया है। सो this is it, ये मेरा प्रोडक्ट हो गया एंड मेरा ये कार्ट हटा देता हूँ, this is it. So guys cart dot C S S already हो चुका है। प्रोडक्ट डॉट जे एस में मैं आपको जरूर दिखाना चाहूँगा क्या क्या है हमारे पास। देखिए we have our I D, title, description, price, image and then amount. वो आपको पता चल जाएगा अमाउंट लाइक क्वांटिटी कितना था, you know कितना आपको पीस चाहिए उस पर्टिकुलर मोबाइल का। एंड ये जो पार्ट है गाइस ये आपका एक एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट है, because आप देख सकते हो एरे के अंदर ऑब्जेक्ट है, राइट। एंड हमारा इस एरे का जीरो इंडेक्स नंबर पे वी हैव आवर ऑब्जेक्ट, तो basically array of an object and बहुत इजीली प्रोडक्ट्स के थ्रू मैं इन सबको वन बाय वन कॉल कर सकता हूँ। तो गाइस अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये हमारा जो हेडर पार्ट है उसको क्रिएट करते हैं। देखो गाइस हेडर पार्ट क्रिएट करने के लिए भी बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो कैसे होगा, मैं सिंपली चलता हूँ यहाँ पे React arrow function component with export, this is it. Div को मैं हटा रहा हूँ, डिप की मुझे कोई नीड नहीं है, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ तो सबसे पहले we have our header, this is it. तो गाइस इसको एक क्लास दे देता हूँ मैं कंटिन्यू शॉपिंग करके, ठीक है, दिस इज इट. इसको एक क्लास दे दी मैंने। बेसिकली कंटिन्यू शॉपिंग मतलब मेरा ये जो एरो है एंड then ये जो कंटिन्यू शॉपिंग मैंने लिखा उसके लिए वो, ठीक है। इसको फिलहाल कॉपी कर लेता हूँ। अभी देखो तो यहाँ पे सबसे पहले मुझे वो एरो लगेगा। एंड हाँ एक चीज़ बताना चाहूँगा, कि ऑलरेडी इमेजेस मेरे इस फोल्डर पे पड़ा हुआ है एंड मैंने आपको बताया था the best way to get images in React इसकी आप डायरेक्टली पब्लिक फोल्डर में इमेजेस नाम का एक फोल्डर क्रिएट कीजिए एंड वहाँ पे रख दीजिए। अब इससे होगा ये कि गाइस आपको you know उसको इंपोर्ट करने की नीड नहीं है, ये झंझट वो झंझट कुछ नहीं, ऑन द स्पॉट. अब देखो ऑन द स्पॉट सोर्स में डॉट फॉरवर्ड स्लैश आपका जो भी इमेजेस का नाम है, आई मीन फोल्डर का नाम होगा, फॉरवर्ड स्लैश अब उसका जो भी नाम था like arrow dot P N G है यहाँ पे, एंड ऑल्ट पे जरूर दे दीजिएगा वरना एरर देता हमें ये रिएक्ट में बेसिकली वार्निंग देता है। This is it. And now guys अब मुझे क्या करना है, ये जो मेरा पार्ट है, ठीक है, इसको मैं एक बार अपने यहाँ पे हमारा जो ऐप डॉट जैसे वहाँ पे उसको मैं रन करना चाहूँगा। फिलहाल इसको मैं हटा देता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से इम्पोर्ट कार्ट, ठीक है, कार्ट फ्रॉम कहाँ से, from obviously dot forward slash component नहीं कंपोनेंट्स फॉरवर्ड स्लैश मेरा कार्ट, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ एंड बूम गाइस अब आप देख सकते हो सिर्फ एक एरो मुझे दिखाई दे रहा है। सो now guys अभी जो कंटिन्यू शॉपिंग लिखा मुझे अब ये चाहिए, तो मैं इसको अभी हटा देता हूँ। आइटम्स की मुझे अभी नीड नहीं, सिर्फ एक ही फाइल की नीड है एंड दिस इज इट. ये मेरा एरो गाइस, इसको मैंने कुछ क्लास नेम दे रखा है जो मैं इसको जरूर देना चाहूँगा। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ and that is my arrow icon, awesome, ठीक है, इतना मेरा काम हो गया। ठीक यहीं पे मैं चलना चाहूँगा, मेरा एक एच थ्री है एंड देन मेरा कंटिन्यूस शॉपिंग। सो इतना लिखने मात्र से अब आप देखोगे गाइस मुझे कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है। आप सोच रहे होंगे मैंने सी एस एस इस पर अप्लाई कर चुका हूँ फिर भी रिफ्लेक्ट क्यों नहीं हुआ। वो इसलिए नहीं हुआ गाइस क्योंकि मैंने अभी तक यहाँ पे C S S exactly import नहीं किया, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ सिंपली इंपोर्ट एंड डायरेक्टली हम कर सकते हैं and that is dot forward slash, आप इस तरीके से कार्ट डॉट सी एस एस लिख सकते हो एंड बूम गाइस सी, अगर आप देखोगे तो कितना ऑसम ये हो चुका है कि नहीं, और मज़ा आ गया। चलो ठीक है, अभी मुझे क्या चाहिए गाइस, ये ऐड टू कार्ट वाला आइकन चाहिए, ठीक है। सो मैं ठीक ये आप देख सकते हो गाइस, ये एक डिव, ठीक इसके नीचे एक अनदर डिव में लेने जा रहा हूँ, इसको एक क्लास नेम दूंगा जिसका नाम होगा गाइस सिंपली कार्ट आइकन, ठीक है। आप देख सकते हो ऑसम। एंड यहाँ पे गाइस अगेन वो जो है वो मेरा एक इमेज है, तो मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा इमेज, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ basically dot forward slash images and then cart dot P N G, awesome. यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इस तरीके से uh, बाट नहीं cart and this is it. ये जो हमारा एस आर सी ये जो पोर्शन है इसकी मुझे कोई नीड नहीं है, इसको मैं हटा देता हूँ एंड बूम गाइस आप देख सकते हो। एंड गाइस आप देख सकते हो कुछ मुझे वो इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है। अभी उसके नीचे जो नंबर है गोल, बेसिकली अगर आपको मैं बताऊं ये जो टू वाला जो पार्ट है, ठीक है, वो मुझे कैसे दिखाई दे रहा है, वो बहुत ज़्यादा सिंपल है। उसके लिए मैंने एक पैराग्राफ लिया था एंड मैंने सेवन लिख दिया था, ठीक है। तो अब मैं अगर यहाँ पे लेके चलता हूँ आप लोगों को, आप देख सकते हो गाइस ये सात आ चुका है। एंड अगर आप सोच रहे हो ओ एम जी ये कैसे हुआ, मतलब कार्ट के ऊपर वो सेवन कैसे आ गया, ये गोल कैसे हो रहा है। सो गाइस ये प्योर आपका सी एस एस का कमाल है, इसमें कुछ एक्स्ट्रा हाई फाई ऐसा कुछ नहीं है। सी एस एस के ऊपर ऑलरेडी वीडियो क्रिएट कर चुका हूँ, जरूर चेकआउट कीजिएगा। नाउ अब हमें गाइस ये वाला जो कंपोनेंट है that is shopping cart and then ये वाला जो पार्ट है ये मुझे लगेगा, ठीक है। तो इसको फिलहाल कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, ये हेडर के बाहर आपको चलना है, ठीक है। Now we are in a new section, तो एक न्यू सेक्शन ले लेता हूँ, दिस इज इट ऑसम, ठीक है। आप चाहो तो इस सेक्शन को क्लास दे सकते हो, नहीं भी दे सकते हो, मैं एक क्लास देने वाला हूँ इसको।
And that is simply guys मैं देना चाहूँगा main cart section. And then guys simply H one में मैं चलूँगा यहाँ पे, I think all right perfect copy करके रखा था। एंड ठीक उसी के नीचे गाइस मैं एक पैराग्राफ लेना चाहूँगा जहाँ पे मेरा ये जो कंटेंट होगा फिग्मा, ठीक है, मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा। एंड हाँ गाइस मैंने ऑलरेडी फिग्मा के ऊपर वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, अब जरूर चेकआउट कीजिएगा, आपको बहुत मज़ा आने वाला है, ठीक है। ऑल राइट यहाँ पे इसको मैंने कॉपी की, यहाँ पे मैं चल रहा हूँ, पेस्ट कर देता हूँ। अब ये जो फोर है बेसिकली वहाँ तो चार है लेकिन एग्जैक्टली सात है आइटम हमारे उसमें। सो मैं इस तरीके से चलना चाहूँगा स्पैम, ठीक है, क्योंकि मुझे इसको डायनेमिक डेटा देना पड़ेगा बाद में एंड मैं डायरेक्टली तो ऐसे दे नहीं सकता, तो I need something, इसलिए मैंने उसको इस तरीके से रख दिया है। एंड गाइस इसका क्लास नेम होगा total items count. And I just realise कि हमारा ये जो पैराग्राफ है इसको भी क्लास नेम दे रखा है and that is total items count, नहीं सिर्फ total items, this is it. इतना लिखने मात्र से आप देख सकते हो कि ऐसे थोड़ा सा बोल्ड हो गया है एंड कितना ऑसम मुझे ये दिखाई दे रहा है, ठीक है। नाउ मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा। अब ये वाला जो पोर्शन दिख रहा है, ये वाला देखिए, ये जो कर्व है, ठीक है, ये जो पार्ट है ये मुझे लगेगा एंड ठीक उसके अंदर we have this part. And ये जो पोर्शन अभी आपको दिखाई दे रहा है वो हम एक अलग ही कंपोनेंट में क्रिएट करेंगे, डेट्स why हमने उसका एक अलग फाइल क्रिएट किया। लेकिन फिलहाल अभी मुझे ये लगेगा, ये वाला रेक्टेंगल, ठीक है। तो वो कैसे होगा, देखो सेक्शन के अंदर ही हमें चलना है, इसके नीचे मैं चलता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले गाइस यहाँ पे अब आपको एक डिव लेना है, ठीक है, जिसका नाम होगा गाइस कार्ट आइटम, नो इस तरीके से कार्ट आइटम्स, परफेक्ट, ठीक है। नाउ अब एक चीज़ ध्यान दो, कार्ट आइटम्स तो मैंने आपको बता दिया क्या है वो, ये देखो कार्ट आइटम्स मेरा बन के रेडी भी आप देख सकते हो यहाँ पे लाइट बैकग्राउंड कलर, ठीक है, जो कि ये है। लेकिन उसके अंदर ये था जिसमें हम वो स्क्रॉल करवा रहे थे, ठीक है। अभी मैं आपको दिखा नहीं सकता क्योंकि मैं उसी पे ही वर्क कर रहा हूँ लाइव, तो वो तो गायब हो गया, डेट्स why ये दिखा रहा हूँ। अब मुझे ये पोर्शन लगेगा, ठीक है, तो ये भी तो एक कंप्लीट एक कंपोनेंट है ना, एक डिव लगेगा यहाँ पे भी मुझे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से क्लास नेम एंड यहाँ पे भी cart items container, this is it, ठीक है। नाउ अब उसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगा, सपोज ये एक आप देख सकते हो रेक्टेंगल। सो गाइस आप देख सकते हो ये मेरा एक ग्रुप है, ये मेरा एक ग्रुप है, ये एक ग्रुप, ये एक ग्रुप। तो बेसिकली ये जो पोर्शन दिख रहा है आपको कंप्लीट, ये एक इमेज सैमसंग एस ट्वेंटी वन, ये इंक्रीमेंट टू प्लस दो सौ दो हज़ार सॉरी ये जो भी है, तो ये एक अपना खुद का एक डिव है। ये जो पोर्शन दिख रहा है ये अपना खुद का एक डिव है एंड then ये जो पोर्शन दिख रहा है ये अपना खुद का एक डिव है। तो अगर मेरे से एक डिव भी बन जाता है, इसको मैं लूप पे चला दूंगा, you know हमारा प्रोडक्ट्स पे ऑलरेडी डेटा है एंड वन बाय वन वो आता जाएगा एंड यहाँ पे हम वो जो वर्टिकल स्क्रॉल है उसको ऑन कर देंगे। तो बस मुझे किसी तरीके से एक ये हमारा हॉरिजॉन्टल जो रो है बेसिकली वो मुझे लगने वाला है, ठीक है। तो कैसे होगा देखो गाइस, उसके लिए मैं यहाँ पे चलता हूँ, वो जो एक पर्टिकुलर हॉरिजॉन्टल ना, अभी ये जो मैंने डिव लिया है वो कंप्लीट मैंने इसके लिए लिया है, ये कंप्लीट सब उसके अंदर आएंगे, लेकिन सिर्फ एक इंडिविजुअल जो है अभी उसके लिए मैं अब एक और डिव लूंगा यहाँ पे, ठीक इसके नीचे मैं चल रहा हूँ, आइटम्स इन्फो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ। अब देखो उस आइटम्स इन्फो के अंदर we have first image, then ये एक डेटा, देन ये एक अलग ही डिव है एंड देन ये एक अलग डिव है, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच, टोटल पाँच चीज़ें, आई मीन पाँच कंपोनेंट आप कह सकते हो। तो सबसे पहला वाला जो है मैं यहाँ पे चलता हूँ and that is our product, ठीक है। तो सिंपली मैं यहाँ पे चलता हूँ, we have a product image, perfect. मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा तो वो जो इमेज है गाइस वो अब मुझे यहाँ पे मिलने वाला है, ठीक है। सो इस तरीके से मैं सोर्स पे चलता हूँ एंड यहाँ पे मैं क्या करूँगा, फिलहाल मुझे एक लिंक की नीड है तो यहाँ पे मैं चलता हूँ, ये जो पार्ट है इसको मैं कम्प्लीटली कॉपी करता हूँ, ठीक है। ये अभी आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगा मैं कैसे प्राप्त कर रहा हूँ, लेकिन फिलहाल इतना मैं अभी दिखाना चाहूँगा एंड मेरे को अल्टरनेट पे कुछ ना कुछ तो लिखना ही पड़ेगा, तो इस तरीके से चिपका देता हूँ यहाँ पे, दिस इज इट. तो अब मुझे मेरा ये जो सेकंड पार्ट है टाइटल वो लगने वाला है, ठीक है। तो मेरा पहला डिप को बन के रेडी, क्योंकि मैं ग्रिड सिस्टम बहुत ईजिली ट्रैक कर सकता हूँ इस पर। मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको एक क्लास दूंगा दैट इज सिंपली टाइटल, ठीक है, and this is it. And इसके अंदर आपका इस दो चीज़ें लगने वाली है, हमें मालूम है क्या है। सबसे पहला गाइस आपका एच टू, जिसमें आपका ये जो भी टेक्स्ट है वो आने वाला है, ठीक है। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, पेस्ट, एंड यहाँ पे मैं चलता हूँ गाइस दूसरा मेरा पैराग्राफ जिसमें मैंने ये जो भी कुछ लिखा है इसको कॉपी कर लेता हूँ and then paste, perfect. Now तीसरा मेरा ये जो पोर्शन है, ऑब्वियसली आपके माइंड में कंफर्म आ रहा होगा यार ये कैसे हुआ होगा, मतलब ये एक साथ आया है कैसे, एकदम वर्टिकली सेंटर में, हॉरिजॉन्टली परफेक्टली सेंटर पे, मतलब ये कैसे हो रहा होगा। गाइस आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा एंड इसको फिलहाल तो मैंने बहुत वेट से एक नाम दिया है ऐड माइनस क्वान्टिटी करके, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड अब इसमें बेसिकली हमने क्या किया, फॉन्ट ऑसम यूज़ किया हुआ है। सो फॉन्ट ऑसम एंड मुझे फॉन्ट ऑसम का सी डी एन लिंक लगेगा। सो फॉन्ट ऑसम का मेरा ये सी डी एन लिंक, परफेक्ट। यहाँ पे मुझे चलना है आइकन्स पे, यहाँ पे मुझे ये जो फर्स्ट ऑप्शन है सी डी एन जे एस वहाँ पे चलना है। मेरा जो फाइव डॉट फिफ्टीन डॉट समथिंग होगा, ऑल राइट, यहाँ पे इसको सेलेक्ट करना है। ये कंप्लीट मैंने कॉपी की एंड <laughs> मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने ऑलरेडी इसको ऐड कर चुका है एंड उसको ऐड किधर करना है लेकिन वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो पब्लिक you know हमारा index dot H T M L and यहाँ पे बस आपको इसको ऐड कर देना है, आपका काम कंप्लीट। अभी मैं यहाँ पे चलूँगा मेरे आइकन्स पे, ठीक है। यहाँ पे बस आपको सर्च करना है लाइक प्लस, तो आप देखोगे गाइस आपको प्लस मिलेगा, तो इस तरीके से इसको कॉपी कर लीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हो कॉपी करनी है, यहाँ पे आपको चलना है एंड देन सिंपली इस तरीके से आपको चिपका देना है, ठीक। उसके नीचे आपको चलना है, we have not button, we have input field ना, वो जो टू आपको दिखाई दे रहा है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, इस तरीके से इनपुट फील्ड टाइप टेक्स्ट है, इनकी मुझे फिलहाल कोई नीड नहीं है, मैं खाली यहाँ पे प्लेस होल्डर मुझे लगेगा। एंड फिलहाल मैं टू सेवन वन आप कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं, दिस इज इट. एंड इसी को ही मैं कॉपी करूँगा यहाँ पे paste. So I just realise कि सबसे पहले we have a minus over here, ठीक है, एंड एक क्लास भी है मेरे पास माइनस करके।
सो वो भी मैं रखना चाहूँगा इस तरीके से सिंपली। एंड ठीक, यहाँ पे गाइस प्लस तो प्लस ही है, लेकिन उसको एक क्लास दे रखा है मैंने एक्स्ट्रा ऐड, ताकि उनको मैं सी एस एस प्रॉपर दे सकूँ। एंड अब मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, so three two one and boom guys, थी वो मुझे कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, राइट। लेकिन यहाँ पे क्वांटिटी बेसिकली स्पेलिंग रॉन्ग थी, quantity and boom guys see ये देखिए परफेक्ट। अब मुझे ये जो दो सौ रुपये I mean दो हज़ार जो लिखा वो मुझे लगेगा, ठीक है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे नीचे चलूँगा, एक और डिव, आप देख सकते हो गाइस कितनी प्रॉपरली एक एक सबका अपना अपना एक डिव होता जा रहा है, एक डिव अलग डिव, इसका डिव, इसका डिव अलग। इससे गाइस आपको ट्रैक करने में ईजी होगा बाद में, ठीक है। एंड यहाँ पे बेसिकली ये है हमारा प्राइस। एंड यहाँ पे सिंपली एस थ्री पे गाइस मैं इस तरीके से लिख दूंगा दो हज़ार रुपीज़, परफेक्ट। एंड लास्ट में वी हैव आवर वो, अगर आपको याद होगा तो ये ट्रैश कैन, ठीक है। तो बेसिकली वहाँ तो मैंने क्रॉस रखा है, लेकिन यहाँ पे गाइस मैं बताना चाहूँगा मैंने एक आइकन यूज़ किया हुआ है, आपको पता चल जाएगा, रिमूव आइटम रखा है फिलहाल। यहाँ पे मैं चलता हूँ, ये जो मेरा आइकन है इसे कोई मैं कॉपी करूँगा और ऑल राइट कॉपी करनी है, यहाँ पे पेस्ट करना है। ये जो एफ प्लस मैंने लिखा है, so we have a trash and then alt इस तरीके से, ठीक है। एंड यहाँ पे इसको एक क्लास दे रखा है मैंने इस तरीके से रिमूव करके। एंड बूम गाइस, अब आप देखोगे कि मुझे इतना सब कुछ मिल चुका है, ठीक है। अब जब मुझे ये सब कुछ इतना मिल ही गया है तो क्यों ना अगर इसी को मैं बार बार रिपीट कर दूँ तो ये डेटा तो मुझे मिलने वाला है जैसे भी करके। तो कम जूम करता हूँ, यहाँ पे आप ध्यान से देखो ये जो पोर्शन है, ठीक है, ये मेरा आइटम्स है यहाँ तक, ठीक है। तो इसको मुझे कॉपी करनी है, एक दो तीन, I think मैंने बहुत ज़्यादा कॉपी कर दी शायद, देखो सॉरी नॉट यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस मुझे कुछ वो इस तरीके से दिखाई दे रहा है। एंड I just realise कि हमने एक चीज़ भूल गए, डेट is की हॉरिजॉन्टल लाइन भी तो था यहाँ पे, ठीक है। तो वो जो हॉरिजॉन्टल लाइन है गाइस वो आपको पता चलेगा, वो आपको देना है लाइक आफ्टर एवरी हमारा एक एक पर्टिकुलर जो आइटम्स बन के रेडी हो जाता है लाइक यहाँ पे, ठीक है। तो इसको मैं कॉपी करना चाहूँगा कुछ इस तरीके से, जहाँ जहाँ ये मुझे मिलेगा परफेक्ट, ठीक। उसके नीचे मुझे चलना है एच आर इस तरीके से चिपका देना है। एंड अब आप देखो कि परफेक्ट, देखो। बट अब प्रॉब्लम ये हो रहा है कि लाइक हमारा ये जो आइटम्स है, ठीक है, वो कंटेनर के बाहर जा रहा है। तो अब कंटेनर के बाहर जब जा रहा है तो मतलब अच्छा नहीं लग रहा ना। सो I need something जिससे यहाँ पे मैं ऊपर नीचे स्क्रॉल करूँ और वो सिर्फ मेरे उस कंटेनर के अंदर ही रहे। सो गाइस अब आप सोचो कि आप क्या कर सकते हो ऐसा, ठीक है। I know आपके माइंड में ऑलरेडी एक आइडिया आ चुका होगा, दैट इज ओवरफ्लो यूज़ करेंगे, बट ओवरफ्लो एक्स हिडन रखोगे या ओवरफ्लो वाई क्या दोगे, मतलब वैल्यू क्या दोगे उसमें, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करना है, देखो हमारा ये जो है गाइस कार्ट आइटम्स कंटेनर, ठीक है, क्योंकि ये मेन है ना, इसको कॉपी करता हूँ। मैं चलना चाहूँगा cart dot C S S पे, मैं एक बार रखना चाहूँगा। ऑल राइट, ये बहुत ज़्यादा आ गया यहाँ तो, चलो कोई नहीं, मैं यहाँ पे ऊपर लेके चलता हूँ और ऊपर और ऊपर, ठीक है, और ऊपर चलते हैं हम लोग। I think ये वाला रहेगा main cart section cart items. All right guys, मुझे मिल चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ Overflow X, I mean not overflow X, overflow Y, मतलब वर्टिकल में अगर मैं स्क्रॉल रख दूँ एंड बूम गाइस सी देखो कितना ऑसम ये हो गया। लेकिन मुझे इसमें क्या प्रॉब्लम लगा कि आप देख सकते हो ये जो हमें मिला है ना वर्टिकल स्क्रॉल, ये बहुत ही ज़्यादा वेर्ड है। आई I mean mean, आज के टाइम में 2021 में ऐसा स्क्रॉल कोई यूज़ नहीं करता। मतलब ये क्या चीज़ है, मतलब बहुत गंदा लग रहा है वो, मतलब यूज़र का जो एक होता है ना एक्सपीरियंस उसको ख़राब कर रहा है। सो गाइस that's why मैं बताना चाहूँगा कि हमारे पास एक you know मैंने फाइंड आउट किया कि like React custom scroll bar अगर आप लिखते हो सो हमारे पास ऑलरेडी है, देखो scroll bar and then React custom scroll bars two. तो ये एक पैकेज है, इसको मैं कॉपी करना चाहूँगा, इसको क्लोज करता हूँ। यहाँ पे मैंने इसको इस तरीके से पेस्ट कर दिया, तो बेसिकली मैं यहाँ पे उसको इंस्टॉल कर रहा हूँ इस पैकेज को। एंड जब तक ये हमारा पैकेज इंस्टॉल हो रहा है मैं बताना चाहूँगा कि गाइस इसको हमें यूज़ किस तरीके से करना है, ठीक है। लेकिन उससे पहले ये जो ओवरफ्लो वाई है इसको मैं हटाना चाहूँगा। अब मुझे इसकी कोई नीड नहीं है क्योंकि ये अपना रिएक्ट का खुद का है, ठीक है। तो एक बार आपका ये अगर इंस्टॉल हो जाता है then we need to import ये वाला जो भी स्क्रॉल बार है, ठीक है। तो ये जो फर्स्ट लाइन है इसको कॉपी करिए। कहाँ पे आपको स्क्रॉल बार चाहिए, ऑब्वियसली मुझे इस पर्टिकुलर पोर्शन पे लगेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, यहाँ पे टॉप पे चल के पेस्ट कर देता हूँ, दिस इज it. And अगर आपको स्क्रॉल बार चाहिए then आप उसको यूज़ कैसे करोगे, तो उन्होंने बोला जहाँ पे भी आपको स्क्रॉल बार लगेगा, जिस भी पर्टिकुलर कंपोनेंट पे या सेक्शन पे या डीप पे आपको you know scroll bar use करना है, आपको सिंपली ये जो स्क्रॉल बार का ये जो एलिमेंट है उसको आपको यूज़ करना है, basically tag opening and then closing वाला। एंड हमारा ये जो आइटम्स है, लाइक ये जो पार्ट है आइटम्स इन्फो के ठीक ऊपर, ठीक है, लेकिन ये कार्ट आइटम्स के नीचे, क्योंकि देखो ध्यान से देखो मैं क्या बोलने जा रहा हूँ, मैं ये जो पार्ट दिख रहा है आपको, ये देखो ब्लू जो पोर्शन है, मुझे तो इसको स्क्रॉल करवाना है ना, तो इसके ऊपर इसका जो पेरेंट है उसको मुझे टारगेट करना पड़ेगा, तो उसका पेरेंट ये है, ठीक है। तो ठीक उसी के नीचे मैंने रख दिया इस तरीके से स्क्रॉल बार। इसका जो अपना बाय डिफॉल्ट जो विड्थ एंड हाइट दिया इसको मत रखना क्योंकि बहुत छोटा स्पेस होगा वो। एंड सिंपली बस आपको ये टैग को कॉपी करनी है, एकदम देखो कहाँ खत्म हो रहा है आपका जो अब पेरेंट वाला डिप था, देखो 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 ऑल राइट इस जगह पे ना, I think यहीं कहीं हो रहा है, I think इसके नीचे, एंड दिस इज इट, ठीक है। इतना लिखने मात्रा से अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ and I don't know guys वो इंस्टॉल हुआ या नहीं प्रॉपरली, ऑल राइट इंस्टॉल हो चुका है। सो यान एक काम करता हूँ, इसको पहले C L S yarn and then start में लिख देता हूँ। एंड गाइस जब भी आप कोई भी पैकेज इंस्टॉल करते हो एक बार मेक श्योर करना कि वो प्रॉपर इंस्टॉल हुआ या नहीं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, पैकेज डॉट जेसन पे चलना है एंड बूम आप देख सकते हो रिएक्ट कस्टम स्क्रॉल बार्स आपका ये इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। सो इसको मैं हटा देता हूँ, इसको एज इट इज रख देता हूँ। अब, अब ये देखो गाइस ऑटोमेटिक आ गया। थोड़ी देर पहले आपको जो दिख रहा था वो बहुत अजीब सा था, ऊपर में एक कुछ तो अब डार्क ब्लैक एरो कुछ नीचे कुछ, लेकिन अभी देखो कितना ईजी, कितना सिंपल एंड कितना आंखों को प्लेजेंट व्यू दे रहा है, ठीक है। सो इतना मेरा काम हो गया गाइस, चलो ठीक है। अभी गाइस हम क्या करते हैं, हमारा वो जो बॉटम में ये जो पार्ट है इसको मैं आपको करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना गाइस, जो सेक्शन है ठीक इसके ऊपर आपको आना है। अगेन यहाँ पे आपको एक डिव लेनी है, एक क्लास का नाम आपको चिपका देना है and that is your cart total, perfect. यहाँ पे मैं चलूँगा, ठीक है। यहाँ पे we have our H three जो कि होगा ये, इसको मैं कॉपी करूँगा, I think all right, कॉपी हुआ कि नहीं? All right guys, I think copy, all right अब होगा कॉपी, ठीक है। उसके बाद we have one span tag, ठीक है, एंड उसके अंदर ये जो भी मैंने लिखा है I think ये बहुत ही ज़्यादा जीरो है यहाँ पे, इतने जीरो की मुझे कोई नीड नहीं है, दिस इज इट, ठीक है। तो मेरा ये पार्ट कंप्लीट हो गया। एंड ठीक इसके नीचे मैं चलूँगा, we have a button and यहाँ पे we have our checkout and this is it. इतना लिखने मात्र से आप देखो गाइस कितना ऑसम है बन के रेडी है। अब बात सिर्फ इतना है कि ये जो पोर्शन है ये सब डेटा सेम है, मुझे ये हार्ड कोडेड नहीं चाहिए, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा कम जूम करता हूँ थोड़ी देर के लिए एंड जितना भी ये डेटा था उन सबको मैं डिलीट कर रहा हूँ, ठीक है। मुझे सिर्फ एक ही डेटा भी यहाँ पे लगने वाला है, ठीक है। ऑल राइट गाइस, तो आप देख सकते हो मैंने सिर्फ और सिर्फ एक ही जो हमारा मेन डिप था उसको कॉपी कर लिया है। इन सबको मैं गाइस अब आप कॉपी कर रहा हूँ, ठीक है। अब आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ भी नहीं है, यहाँ पे अब कुछ भी नहीं है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ मेरे आइटम्स डॉट जेएस के अंदर, ठीक है। So React arrow function component with export, perfect. ये जो पार्ट है इनको मैं हटाना चाहूँगा एंड यहाँ पे मैं सिंपली उसको पेस्ट कर देना चाहूँगा। तो अब आप देख सकते हो कुछ आपको वो इस तरीके से दिखाई दे रहा है, control D control D control D and perfect. चलो ठीक है, इतना औसम मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो यहाँ पे परफेक्टली वो कॉपी हो चुका है। अब भी मुझे क्या चाहिए गाइस कि यहाँ पे जो कुछ भी डेटा आ रहा है ना वो बेसिकली मेरे कहाँ से आना चाहिए, मेरे एपीआई से आना चाहिए। एंड हमारा जो फिलहाल एपीआई है वो कुछ ये है। तो यहाँ पे जो जैसे सपोज हमारा फर्स्ट इंडेक्स नंबर पे आईडी वन है, सैमसंग एस ट्वेंटी वन है, सेकंड वाले पे सैमसंग का एम ट्वेंटी वन है, थर्ड वाले पे रेडमी है, देन आईफोन है। तो ये डेटा मुझे अब लगने वाले हैं इसके अंदर। इट मीन्स कि now from parents element या पेरेंट कंपोनेंट टू ये जो चाइल्ड का आपका जो कंपोनेंट उस पर आप डेटा कैसे पास करोगे, ठीक है। सो गाइस इसके लिए हमने ऑलरेडी कॉन्टेक्स्ट एपीआई पढ़ा है, यूज रिड्यूसर समझा है, तो वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। लेकिन अभी मैं आपको बताना चाहूँगा सिंपलेस्ट तरीका यूजिंग प्रॉप्स। तो वो प्रॉप्स की मदद से आप कैसे कर सकते हो, ये देखो गाइस यहाँ पे ऑलरेडी हमारे पास डेटा है, ठीक है, स्क्रॉल बार। लेकिन उससे पहले ये जो मेरा आइटम्स मैंने एक बनाया जस्ट अभी, ये मुझे यहाँ पे एज अ कंपोनेंट दिखाना जरूरी है ना। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से इंपोर्ट, ये मेरा आइटम्स, इसको मैंने डिफॉल्ट एक्सपोर्ट, इसलिए मुझे कर्ली ब्रेसेस की नीड नहीं है वहाँ पे, मैं डायरेक्टली इसको इंपोर्ट कर सकता हूँ। डॉट फॉरवर्ड स्लैश आइटम्स मुझे लिख देना है। दिस इज इट, मेरा पार्ट कंप्लीट। ये जो आइटम्स इसको कॉपी करूँगा, ठीक इस जगह पे मैं गाइस यहाँ पे इसको ऑल राइट इस तरीके से आइटम्स रख दूंगा एंड परफेक्ट, ठीक है। इसको क्लोज कर, एक सेकेंड सॉरी, ये क्लोज होता है कुछ इस तरीके से, ना कि पहले ही, ठीक है। तो आपको ये इधर रखना है एंड इसको हटा देना है। दिस इज इट, इतना मेरा काम कंप्लीट। अब अगर मैं आप लोगों को यहाँ दिखाना चाहूँ, ये जब भी दिखाई दे बस एक बार रिफ्रेश कर देना एंड ऑसम। देखो ये जो भी डेटा मुझे मिल रहा है वो मुझे इस कंपोनेंट के थ्रू मिल रहा है जो कि मैंने यहाँ पे रखा हुआ है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, इस कंपोनेंट को you know loop पे चलवाना है एंड इस पे मुझे वो सभी डेटा पास करनी है यहाँ पे जो भी है। तो कैसे होगा देखो, अब मुझे ये बताओ मैं यहाँ पे लिखूंगा क्या, क्योंकि ये जो भी मेरा प्रोडक्ट का एपीआई है, ठीक है, I mean जितने भी मेरे डेटा है उनको मुझे वन बाय वन यहाँ पे दिखाना है। एंड अगर आपको कुछ भी दिखाना रहता है तो we need some storage, ठीक है। एंड उस स्टोरेज को हम रिएक्ट में बोलते हैं स्टेट। एंड उस स्टेट को पाने के लिए we have a React hooks and already हमने यूज स्टेट हुक्स को समझ चुका है, तो मुझे अब यूज स्टेट हुक्स की नीड है। तो मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा, जूम कर देता हूँ। सो कॉन्स्ट देन सिंपली यहाँ पे मैं लिख देता हूँ गाइस आइटम, आइटम लिख देता हूँ फिलहाल तो। एंड then आपको अब वो कन्वेंशन अपनाना पड़ेगा, सेट आइटम्स, ठीक है, I capital camel case, all right, not items, item only. And यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इस तरीके से यूज स्टेट। एंड हाँ देखो अब ऑलरेडी प्रोडक्ट्स, एक सेकेंड मैंने अभी तक प्रोडक्ट को भी गेट नहीं किया यहाँ पे। सो गाइस हमारा ये जो प्रोडक्ट्स है, ठीक है, इसको मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पे मुझे उसको इंपोर्ट करना है, ठीक है। एंड इतना याद रखना कि उसको मैंने डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट नहीं किया हुआ है। सो मुझे कर्ली ब्रेसेस लगेगा products from dot forward slash and मेरा ये products ready, perfect, awesome. Now ये जो प्रोडक्ट्स है इसको कॉपी करूंगा एंड यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा। नाउ ये जो मेरा स्टेट वेरिएबल है that is item, इसका इनिशियल डेटा क्या होगा, प्रोडक्ट्स, एंड प्रोडक्ट्स में मेरे सारे डेटा ऑलरेडी है, ठीक है। तो मुझे अब बस इसको लूप पे चलवाना है इस आइटम को। मैं यहाँ पे चलता हूँ, देखो जब भी आपको जावास्क्रिप्ट यूज़ करना है आपको कर्ली ब्रेसेस तो लगेगा ही। So item dot map method simple fat arrow function, यहाँ पे आप कॉल बैक भी कह सकते हो। सो फैट एरो फंक्शन मैंने यूज़ की। यहाँ पे गाइस इसका जो करंट एलिमेंट होगा पहला, ठीक है। सो मैं लिख देता हूँ मेरा करंट एलिमेंट के बदले मैं आइटम रख देता हूँ। Then we have index array and then this argument, लेकिन उनकी नीड नहीं है मुझे, ठीक है। इतना मैं रख देता हूँ सिंपल, ऑल राइट। यहाँ पे देखो सिंपली मुझे रिटर्न करना है क्या, मुझे रिटर्न करना है ये वाले आइटम को, ठीक है। इसको रखता हूँ एंड this is it. अभी देखो अभी क्या होगा गाइस, मैं अगर सिंपल इतना भी रख दूँ फिर भी मुझे गाइस एक सेकेंड मैं यहाँ पे चलता हूँ, पहले जल्दी से हमारा ये जो यूज स्टेट है उसको मैं यहाँ पे डिफाइन कर देता हूँ दिस, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे डेटा तो मिलने वाला है, एक बार रिफ्रेश करना है खाली। देखो डेटा मुझे सबके सब मिल चुके हैं, ठीक है। बट रीज़न ये है कि मुझे ये डेटा सेम बार बार इसलिए मिल रहा है क्योंकि वो जब तक करंट एलिमेंट कितने हैं यहाँ पे टोटल करंट एलिमेंट, यहाँ पे टोटल करंट एलिमेंट है नौ, तो वो हमारे इस कंपोनेंट को नौ बार कॉल कर रहा है। सो उसी तरीके से मुझे सेम डेटा नौ बार मिल रहा है, ठीक है। उतना तो गाइस बेसिक था वो, लेकिन यहाँ पे एक एरर आ रहा होगा, बेसिकली वार्निंग भी आप कह सकते हो, that is ये वाला की प्रॉप। एंड एक सेकेंड, क्लास वाला क्या कर रहा है, I think यहाँ पे हमने जितने भी ये फॉन्ट ऑसम यूज़ किया है उस पर क्लास नहीं, you need to write class name, तो एटलीस्ट अब वो एरर तो चला जाएगा, ठीक है। एंड ये ऑलरेडी रेस्पॉन्सिव है, आप देख सकते हो। अब ये जो की प्रॉप वाली जो एरर थी उसको हम बहुत ईजिली टैकल कर सकते हैं क्योंकि इसमें ही जाना है सब कुछ। यहाँ पे खाली आपको की लिख देना है एंड ऑलरेडी हमारा ये जो करंट एलिमेंट है, ठीक है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ऑलरेडी जो करंट एलिमेंट है, I mean current item जो है वहाँ पे हमारे पास एक आईडी है, ठीक है। सो ये जो मैं चलूँगा current item dot ID and this is it. अब एटलीस्ट वो जो एक एरर था वो भी गायब हो जाएगा। I mean now there is no more errors, ठीक है, अब कोई एरर्स नहीं है यहाँ पे। अभी मुझे क्या करना है, डेटा मुझे बेसिकली यहाँ पे जो भी लिखा है वो मुझे चाहिए एग्जैक्टली वैसे ही, तो मैं बहुत ईजिली कर सकता हूँ ना, क्योंकि मैंने इस तरीके से ये की तो पास कर दी। अब मुझे मेरे प्रोडक्ट्स में remaining title, description, price, image, amount, ये जो कुछ भी है उसको भी मुझे फ्रॉम कार्ट टू मेरा ये जो आइटम्स वाला जो कंपोनेंट है वहाँ पे पास करना है, ठीक है। तो आप बहुत इजीली कर सकते हो। मेरे रिमेनिंग डेटा को पास करने के लिए dot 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 spread operator and then मेरा करंट आइटम जो कि ये है, एंड मेरा काम हो गया इतना ज़्यादा ईजी। अब जब मैंने पास कर ही दिया तो यहाँ पे मैं चलूँगा। अब गाइस यहाँ पे चाहो तो आप इस तरीके से प्रॉप्स एंड then यहाँ पे आपको props dot current item dot title ये वो उतना करने से बेटर हम डायरेक्टली डिस्ट्रक्चरिंग करेंगे। एंड यहाँ पे अब आपके जो भी ये डेटा दिखाई दे रहा है, ठीक है, इसको मैं कॉपी करूँगा, डिस्क्रिप्शन, मेरा टाइटल, मेरा इमेज, मेरा price and then we have our amount, ठीक है, this is it, perfect. Now देखो ये जो मेरा इमेज है, अब इतना लंबा इमेज जो था फालतू का उसको मैं हटाऊंगा इस तरीके से, सिंपली मेरा कर्ली ब्रेसेस एंड अब मैं यहाँ पे इस तरीके से इमेज लिख दूंगा। तो एटलीस्ट अब आप देखोगे इमेज चेंज हो गए सबके, ठीक है, ये देखो इमेज चेंज हो गया। अब उसी तरीके से यहाँ पे सैमसंग एस ट्वेंटी वन के बदले guys I will go with my title, यहाँ पे ये जो भी आपको दिखाई दे रहा है इसको हटा के I will go with my description, आप देख सकते हो परफेक्ट। सो एटलीस्ट अब आप देखोगे ये Samsung M twenty one, S twenty one, Redmi nine, iPhone twelve automatic सब आ रहे हैं। अभी ये जो प्राइस है उसके लिए मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा एंड यहाँ पे सिंपली मैं इस तरीके से लिख दूंगा गाइस प्राइस, तो आप देख सकते हो गाइस प्राइस चेंज हो गए नब्बे हज़ार पाँच सौ, देखो। एंड बस दिस इज इट गाइस, इतना ही था। तो कैसा लगा आपको थाना कितना ऑसम कि ये जो कंप्लीट यूआई है रिएक्ट की मदद से आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं। स्क्रॉल बार देखा हमने, इसका यूआई देखा एंड गाइस ये परफेक्टली रेस्पॉन्सिव है, तो आपको बिल्कुल टेंशन भी नहीं लेना है, ठीक है। एंड मैं आपको बताना चाहूँगा गाइस इसका source code बिल्कुल फ्री में अपने वेबसाइट Thapa Technical डॉट कॉम पे मैं आपको नीचे प्रोवाइड करा दूंगा, डिस्क्रिप्शन जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड गाइस इसका जो सेकंड पार्ट होगा उस पर अब हम देखेंगे कि ये इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट कैसे होना है, इसको कैसे हम रिफ्लेक्ट करें, टोटल जो हमारा कार्ट का है हुआ उसको कैसे काउंट करें, आइटम्स कितने हैं यहाँ पे सात, यहाँ पे सात, उसको कैसे रिफ्लेक्ट करना है, वो सब कुछ अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। क्योंकि आज इस वीडियो के लिए हमें मेन जो इसका स्ट्रक्चर हमने जो क्रिएट किया वो कैसे कर सकते थे वो दिखाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, एंड इंडिविजुअली कैसे डिलीट करना वो भी हम जरूर देखेंगे। मैं आशा करता हूँ गाइस आप लोगों को बहुत ज़्यादा मजा आएगा। जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया, ये वीडियो मैंने पहले ही क्रिएट किया था, लेकिन आप देख सकते हो गाइस मैंने उसमें ऑडियो ही रिकॉर्ड करना भूल गया था मैं। सो वापस इस वीडियो को मैं क्रिएट करूँ, अभी जस्ट 46 मिनट पहले की बात है, मैंने सोचा नहीं भाई ऑन द स्पॉट वापस जैसे भी वो वीडियो मुझे अपलोड करना ही था। तो गाइस मैं बस चाहूँगा कि प्लीज़ आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी क्योंकि डबल मेहनत लग गई है, बट चलता ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो गाइस बताना चाहूँगा कि प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लीजिएगा, रिएक्ट वाला ये जो प्लेलिस्ट है जरूर चेकआउट कीजिए। अगर आप कहीं पे भी अगर आपको कंफ्यूजन हुआ होगा, आई थिंक मुझे लग रहा है आप लोगों को इस जगह पे जरूर हुआ होगा, like what is this three dot actually means, it's a spread operator. Already video upload कर चुका हूँ, आप टॉप पे देख सकते हो, जरूर चेकआउट कीजिएगा, ठीक है।
सो गाइस एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। एंड अभी तक अगर आपने मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। So till then guys, thank you so much, take care.
一江水弯弯。